राज्खुन्द्रा के पॉन्रोग्राफी मामले में जेल जाने के बाद कही न कहीं पूरी फैमिली का भार, फैमिली को चलाने की जो जिम्मदारी है उख शिल्पा-शेटी के कंधु पर आ गई है जब राज कुंदरा जेल गए थे तब ही ये खबर आई थी कि शिल्पा शेटी को अब राज के स्पॉनोग्राफी के बिजनस का एक रुपया नहीं चाहिए और शिल्पा अपने बच्चों को खुद की कमाई के पैसों से ही पालेगी तब ये भी खबर आई थी कि शिल्पा शेटी ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्री में इस वक्त काम करना चाहती है और शिल्पा ने ये करना शुरू भी कर दिया है पहले शिल्पा सिफ रियालिटी शो में नजर आती थी, जज़ करती थी और बाकी टाइम आराम करती थी लेकिन अब शिल्पा की लाइफ और जादा बिजी हो गई है, स्ट्रेस्फुल हो गई है अपने reality shows तो शिल्पा कर ही रही है लेकिन अब events भी बहुत कर रही है हाल ही में शिल्पा शेटी को सल्मान खान के साथ रियाद में दबंग टूर पर देखा गया था जहाँ पर उन्होंने perform किया था और जाहिर सी बात है एक दिन की performance के लिए शिल्पा ने लाख हो लिये थे और अब शिल्पा शेटी एक बार फिर से सल्मान खान के साथ एक event actually event तो नहीं ये एक big fat wedding थी जहाँ पर शिर्कत की और stage पर dance करती नजर आई वो video अब viral हो रही है हाल ही में राजस्तान में minister प्रफुल पतेल के बेटे की शादी थी जहाँ पर बॉलिवूड इंडस्ट्री के कई celebrities को invite किया गया जिसमें सल्मान खान, अनिल कपूर और शिल्पा शेटी का नाम शामिल है इन्हें कल एरपूर्ट पर spot भी किया गया प्राइवेट एरपूर्ट पर शिल्पा शेटी एक traditional attire में नजर आई थी और अब जैपूर में wedding से कुछ videos वाइरल हुई है जिसमें शिल्पा शेटी, सल्मान खान और अनिल कपूर सल्मान की फिल्म के गाने पर dance करते नजर आ रहे हैं और signature step कर रहे हैं जुम्मे की रात है ये वाला गाना चलाया गया था और तब सल्मान ने dance किया था पहले शिल्पा शेटी weekends पर अपने husband और family के साथ अच्छा time spend किया करती थी वही इन दिनों शिल्पा शेटी weekends पर भी काम कर रही हैं मेहनत कर रही है बात करें अगर राजकुंद्रा की तो जब शिल्पा काम पर जाती है तो राजकुंद्रा वच्चों का खयाल रखते हैं जिस वक शिल्पा शटी जैपुर में perform कर रही थी तब ही राजकुंद्रा को मुंबई में spot किया गया बेटे वियान के साथ वो एक रेस्ट्रो पर ड आयम है मीडिया को देखते ही राजकुंद्रा मुझ छिपाते नजर आए